मैं Ravi Jain Guruji और आज रविवार और लोक पर्व होली की आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। होली का पर्व आपके जीवन में खुशियों से रंग भर दे, ऐसी मेरी मंगल भावना। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले ईमानदारी से कार्य करें, व्यर्थ में ना उलझें। क्या करें? गरीबों में यथासंभव दान दें। वृषभ राशि वाले मामलों को शांति से निपटाएं, परेशान बिल्कुल ना हों। क्या करें? कुत्तों को रोटी डालें। मिथुन राशि वाले जीवन शैली साधारण रखें, मानसिक शांति बनाए रखें। क्या करें? पाँच मिनट का मौन दिन में दो बार रखें। कर्क राशि वाले दूसरों के कार्य में हस्तक्षेप ना करें, दिन में आराम ना करें। क्या करें? भाई बहन एक दूसरे को उपहार भेंट करें। सिंह राशि वाले सामान्य समय चलेगा, आलस्य से बचें। क्या करें? मंदिर जी में यथासंभव दान दें। कन्या राशि वाले अधिक भावुक ना हो, स्वयं पर नियंत्रण रखें। क्या करें? 250 ग्राम लाल मिर्च दान करें। तुला राशि वाले तनावपूर्ण जीवन शैली से बचें, दूसरों का ध्यान रखें। क्या करें? अगर संभव हो तो तीर्थ यात्रा पर जाएं। वृश्चिक राशि वाले जल्दबाजी से बचें, कुल मिलाकर समय ठीक है। क्या करें? सत्संग में अधिक समय व्यतीत करें। धनु राशि वाले निर्णय सोच समझ कर लें, जीवन साथी की सलाह लें। क्या करें? मुनि राजों के प्रवचन अवश्य सुनें। मकर राशि वाले विरोधी पक्ष हावी हो सकते हैं, हर वक्त सचेत रहें। क्या करें? 200 ग्राम चने की दाल दान करें। कुंभ राशि वाले अचानक परेशानी आ सकती है, स्वास्थ्य का ध्यान रखें। क्या करें? किन्नर अगर दिखाई दे तो उन्हें 10-20 रुपए का दान दें। मीन राशि वाले निवेश से बचें, अभी समय ठीक नहीं है। क्या करें? चंदन का टीका माथे पर लगाएं। राशिफल के पश्चात बंधुओं, अब बात करते हैं आज की सलाह की। आज की सलाह में ध्यान रखें, अगर आपके घर का मुख्य द्वार खोलते और बंद करते समय आवाज़ करता है तो उसे अविलंब ठीक कराएं।
अगर घर का मुख्य द्वार आवाज़ करता है तो इससे घर में अशांति, भय और दुर्भाग्य बढ़ने लगता है। तो ऐसी नौबत ही ना आने दें। अगर घर का मुख्य द्वार थोड़ी सी भी आवाज़ करता है तो उसको अविलंब ठीक कराएं। अगर आप ऐसा करेंगे तो निश्चित रूप से आपके घर में सुख, शांति, समृद्धि बढ़ेगी। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है गौरव जैन जी ने शाहदरा दिल्ली से। लिखते हैं, गुरुजी जय जिनेंद्र, मेरे बेटे को जन्म से ही बोलने में समस्या आ रही है, वह अभी पाँच साल का है, क्या वह ठीक हो जाएगा? देखिए गौरव जी, आपके बेटे की कुंडली में बुध ग्रह थोड़ा सा कमज़ोर बैठा हुआ है और द्वितीय भाव भी थोड़ा सा कमज़ोर है। बुध ग्रह वाणी का कारक होता है और सेकंड भाव भी वाणी का कारक होता है। तो आप अपने बच्चे को चार रत्ती का पन्ने का लॉकेट चांदी में मढ़वाकर बुधवार को गले में उसके लॉकेट के रूप में धारण करा दें और सुबह और शाम रोजाना विमलनाथ भगवान का चालीसा सुनाएं। अगर आप ऐसा करेंगे तो निश्चित रूप से आपको आश्चर्यजनक रूप से परिणाम दिखाई देंगे। और इसी के साथ बंधुओं, आपकी भी कोई समस्या या जिज्ञासा है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो। इसी मंगल भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।